नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपको हमारे इस अपने यूट्यूब चैनल पर, जहां पर किसान भाइयों आप लोगों के लिए मैं सस्ती से सस्ती बिकाऊ ज़मीनों की जानकारी लेके आता रहता हूं। तो किसान भाइयों, अगर आप लोग यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और किसान भाइयों ऐसे ही सस्ती ज़मीन बिकाऊ पाने के लिए बेल आइकन की घंटी को भी दबा देना। तो किसान भाइयों, कोशिश करता हूं कि आप लोगों को सस्ती से सस्ती बिकाऊ ज़मीनों की जानकारी देने की। तो किसान भाइयों, यह जो ज़मीन है बहुत ही अच्छी और बहुत ही सस्ती ज़मीन है, जो कि आप लोग अगर लेना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। और किसान भाइयों, इसमें आपको सारी जानकारी दी जाएगी, जो कि ज़मीन की जानकारी आप लोगों को दी जाती है। तो किसान भाइयों, इसमें आपको ज़मीन के मालिक का मोबाइल नंबर भी मिल जाएगा, जिससे आप ज़मीन के मालिक से बात कर सकते हो। तो किसान भाइयों, कोई देर ना करते हुए आपको इस ज़मीन का वीडियो मैं बहुत ही जल्द शुरू कर देता हूं, ताकि आप लोग को कोई परेशानी ना हो। तो चलिए किसान भाइयों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो किसान भाइयों, यह जो आप लोग ज़मीन देख रहे हो, सबसे पहले मैं आपको इसकी लोकेशन बता देता हूं, ताकि आप लोगों को पता चल सके कि किस लोकेशन पर यह ज़मीन है। तो किसान भाइयों, यह महोबा ज़िले में ज़मीन है। जी हाँ किसान भाइयों, उत्तर प्रदेश के महोबा ज़िला की यह ज़मीन है, जो कि पूरी बिकाऊ है। और किसान भाइयों, यहाँ पर अब बात कर लेते हैं हम कि इसका तहसील क्या है। तो किसान भाइयों, इसका तहसील जो है चरखारी है। जी हाँ किसान भाइयों, इसका तहसील चरखारी है और इसका जो ब्लॉक है वह भी चरखारी है। और किसान भाइयों, यहाँ पर आम का पेड़ है, आम का पेड़ है, महुआ का पेड़ है और सफेदा का भी पेड़ है। यहाँ पर सभी प्रकार के पेड़े भी हैं इस ज़मीन में, जो कि आपको ज़मीन के साथ आपको फ्री में मिलने वाली है। लेकिन किसान भाइयों, यहाँ की जो ज़मीन आपको मैं दिखा रहा हूँ, यह उपजाऊ मिट्टी वाली ज़मीन नहीं है। जी हाँ किसान भाइयों, यहाँ पर आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, तभी यहाँ पर आप लोग इस ज़मीन में कुछ फ़ायदा फसल कर पाएंगे। तो किसान भाइयों, आपको इसीलिए यहाँ पर ज़मीन जो है बहुत ही सस्ती मिल रही है। तो किसान भाइयों, मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा फसल किस चीज़ की होती है। तो किसान भाइयों, मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर थोड़ा बहुत यहाँ पर चना हो जाता है, बाकी यहाँ पर कुछ नहीं होता है। जी हाँ किसान भाइयों, यहाँ पर थोड़ा बहुत कहीं-कहीं कुछ ज़मीनें ऐसी हैं जहाँ पर चना बो देते हैं तो हो जाता है कुछ चना, लेकिन यहाँ पर वैसे आपको बता दूं कि इस ज़मीन में कुछ चीज़ यहाँ पर नहीं होता है। तो किसान भाइयों, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि ज़मीन कितनी है। तो किसान भाइयों, ये देखिए तारबंदी की हुई है, कुछ यहाँ पर चने अभी इसके पहले बोए थे, इसलिए अभी तारबंदी इसकी पड़ी हुई है। तो किसान भाइयों, आपको बता देता हूँ सबसे पहले यहाँ पर ज़मीन कितनी है। तो किसान भाइयों, यहाँ पर जो ज़मीन है पचहत्तर एकड़ ज़मीन है।
जी हाँ किसान भाइयों, पचहत्तर एकड़ ज़मीन है और यहाँ पर आपको एक एकड़ में तीन बीघा मिल जाता है, जो कि किसान भाइयों यहाँ पर जो बीघा है कुछ अलग टाइप का बीघा है। तो किसान भाइयों यहाँ के जो ज़मीन के मालिक हैं उनका कहना है कि यहाँ का बीघा थोड़ा कुछ कम ज़्यादा है। तो किसान भाइयों यहाँ का बीघा कैसा है मैं आपको पहले बता देता हूँ। किसान भाइयों यहाँ पर बारह सौ सॉरी किसान भाइयों बारह बारह बिस्वा का यहाँ पर एक बीघा इनका कहना है। और किसान भाइयों यहाँ का जो बिस्वा है यहाँ पर आपको 1250 स्क्वायर फीट का ही आपको बिस्वा मिलने वाला है। तो किसान भाइयों यहाँ पर जो ज़मीन है बहुत ही कम कीमत वाली इसीलिए ज़मीन है क्योंकि यहाँ का बीघा जो है कुछ अलग है। तो चलिए किसान भाइयों यहाँ पर एकड़ में कितना बीघा होता है यह आपको तो मैंने बता दिया, और किसान भाइयों यह भी बता दिया कि एक बीघे में कितना बिस्वा होता है। अब बात कर लेते हैं किसान भाइयों कि यहाँ पर ज़मीन के मालिक का नाम क्या है। तो किसान भाइयों ज़मीन के नाम मालिक का नाम है श्यामलाल। जी हाँ किसान भाइयों, ज़मीन के मालिक का नाम है श्यामलाल। और किसान भाइयों यह कौन सी जाति के हैं आपको भी यह भी बता देता हूँ मैं। तो किसान भाइयों ये ज़मीन के मालिक जो हैं चौरसिया जाति से बिलोंग करते हैं। जी हाँ किसान भाइयों, जो पान का धंधा करते हैं चौरसिया उसी जाति से ये हैं। और किसान भाइयों इनकी ज़मीन लेने में आपको कोई चीज़ की दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि संपूर्ण भारत में आपको इस ज़मीन को आप कहीं भी और कभी भी ले सकते हैं। किसान भाइयों अब आपको बात कर लेते हैं हम कि यहाँ पर ज़मीन के मालिक का गांव कौन सा है। तो किसान भाइयों जिस लोकेशन पर यह ज़मीन है उसका नाम है सुंदरपुर। जी हाँ किसान भाइयों, ज़मीन के मालिक का जो गांव है वह है सुंदरपुर और उसी उसी जगह पर यह ज़मीन है। किसान भाइयों यहाँ पर अगर हम बता बात कर लेते हैं कि तहसील और ब्लॉक की दूरी की, तो किसान भाइयों यहाँ से तहसील और ब्लॉक की दूरी लगभग आपको सात किलोमीटर की दूर पर पड़ जाता है। तो किसान भाइयों यहाँ पर ज़मीन का रेट जो है मैं आपको बता देता हूँ। उससे पहले बता देता हूँ आपको कि यहाँ पर समरसेबुल की व्यवस्था की। तो किसान भाइयों यहाँ पर कोई समरसेबुल नहीं है, पानी की यहाँ पर कोई व्यवस्था नहीं है। और किसान भाइयों बात कर लेते हैं यहाँ पर ज़मीन पर कोई लोन तो नहीं है। तो किसान भाइयों मैंने ज़मीन के मालिक से बात किया, यहाँ पर ज़मीन का कोई लोन वगैरह नहीं है। और किसान भाइयों आपको बता देता हूँ ज़मीन के मालिक का मोबाइल नंबर, उससे पहले मैं बता देता हूँ कि आपको ज़मीन यहाँ किस रेट में मिलने वाली है। तो किसान भाइयों यहाँ पर जो ज़मीन का रेट है दो हज़ार रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से ज़मीन के मालिक का कहना है। तो किसान भैया दो हज़ार रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से ज़मीन का रेट है। आप इस अगर ज़मीन को लेना चाहते हो तो इस ज़मीन को ले सकते हो। और अब हम बात कर लेते हैं किसान भाइयों यहाँ पर जो ज़मीन है किसान भाइयों, उस ज़मीन के मालिक के मोबाइल नंबर के बारे में। तो किसान भाइयों, ज़मीन के मालिक का मोबाइल नंबर देने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आपको ज़मीन के मालिक से बात कैसे होगी। तो किसान भाइयों, ज़मीन के मालिक के पास आपको ओनली व्हाट्सअप करना है और अपना नाम बता देना है और अपना एड्रेस बता देना है और यह भी बताना है कि मैं ज़मीन लेना चाहता हूँ आपकी। तो ज़मीन के मालिक आपसे बात कर लेंगे। तो ज़मीन के मालिक का मैं मोबाइल नंबर दे रहा हूँ, आप लोग ज़मीन के मालिक का मोबाइल नंबर नोट कर लीजिए। तो आपको ज़मीन के मालिक का मोबाइल नंबर आप लोग नोट करिए, nine four six eight seven zero six four three six. किसान भाइयों, एक बार फिर से मोबाइल नंबर आप लोग नोट कर लीजिए, चौरानवे अड़सठ सत्तर चौंसठ छत्तीस। तो किसान भाइयों, आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो किसान भाइयों, चैनल पर अगर पहली बार भी आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर जिन भाई साहब ने सब्सक्राइब किया है उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं। और किसान भाइयों, ऐसे ही आप अपना प्यार और आशीर्वाद देते रहेंगे तो हम एक समय इससे भी सस्ती सस्ती ज़मीनों की जानकारी दूंगा। तो किसान भाइयों, इसका जो रेट मैंने बताया है 2000 रुपये प्रति एकड़। तो किसान भाइयों, इससे भी सस्ती आपको कहीं पर ज़मीन नहीं मिलेगी। अगर कोई ज़मीन इससे सस्ती अगर दे रहा है तो हमारे पास कमेंट आप कर सकते हैं। तो चलिए किसान भाइयों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए किसान भाइयों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।